झिलमिल जोर से चीखते हुए कमरे से बाहर आती है और कटोरी फेंकती है। झिलमिल अभी आधे अधूरे कपड़ों में ही थी। ये देखकर शुक्ला जी तो मुंह ही फेर लेते हैं। तभी अमर पास रखी चुनरी उसके बदन पर डालने जाता है तो झिलमिल झल्लाकर उसे ही चांटा लगा देती है। मेरा जीवन नरक बनाने के लिए लाए हो क्या मुझे? बोलो, ये तुम्हारी बहन बॉडी लोशन के नाम पर बदबूदार घी दे गई है मुझे। देखो मेरा बदन पूरा बदबू मार रहा है। पर भाभी, माँ ने तो बचपन से ही घी ही लगाया हमारे। देसी घी से बदन कोमल और चमकदार होता है। तो फिर तू क्यों नहीं हुई चमकदार, हूर की परी? और खाने को घर में दाना नहीं, तुम आए बड़ा शरीर पर घी मलने वाले। पता नहीं क्या ही जहर मिलाकर दे दिया, मेरा तो पूरा बदन ही जल रहा है। और तुम तुम क्या बोले थे कि मैं जब तक हूं मेरी सारी जरूरतें पूरी करोगे तुम? ये रही लिस्ट और मार्केट से सारा सामान लेकर आओ, जाओ अभी के अभी। अमर बेचारा लाल गाल लेकर बाहर चला जाता है और झिलमिल अंदर जाकर दरवाजा लगा लेती है। शुक्लाइन फर्श पर पोछा लगा रही थी और बेबस शुक्ला जी के पास घर के मामले में बोलने की आजादी बची ही नहीं थी। पराई नारी सब पर भारी, बस यही बात चल रही थी। झिलमिल कुछ देर में कमरे से बाहर आती है। उसने बिंदिया के पूरे ब्लाउज को काट छांट कर अपने जैसा कर लिया था। आह, अब जाकर सांस आई है। ए बुढ़िया, ये बता, ये तुम लोग इतने पूरे कपड़े पहन कैसे लेते हो? और चुटिया कुमारी, तुम सुनो, मुझे कुछ यमी सा खाना है तो वो बना दो। देखूं तो कितने संस्कार है तुम में। झिलमिल हुक्म चलाकर खुद डनलप के बिस्तर पर जाकर बैठती है और बाकी सब बिना शिकायत के उसकी बात मानते हैं। अमर भी पर्ची लेकर जा रहा था कि तभी आदत से मजबूर बसंती उसे रोक लेती है। अमर बेटा, कहाँ बाजार चले? और ये गाल इतना लाल कैसे लग रहा है? कहीं बहू ने चुम्मा तो नहीं जमा दिया? अरे ऐसे मत देखो, हमसे क्या शर्माना अब। तुम तो एक क्या सौ चुम्मा ले और दे सकते हो। अब इनको ही देख लो, पचपन बरस के हो गए हैं पर फुर्ती आज भी वैसी है, जहां देखो वहीं दबोचे लेते हैं और फिर चुम्मा दिए बिना जाते नहीं हैं। <laughs> राम राम राम, अमर बेटा तुम कैसी बातें करते हो हमसे? अरे हम बहुत बड़ी हैं तुमसे उम्र में, अपने बराबर वालों से ऐसी बातें किया करो।
अच्छा चाची जी ठीक है, ऐसा ही करूंगा आगे से। वैसे भी आप चुप रहती हैं तो लगता है थोड़ा बता दूं आपको, पर अब से मैं ही चुप रहूंगा। प्रणाम।
बसंती ताने को भी तारीफ समझकर इतरा जाती है और अमर चला जाता है। जाते हुए वो अपनी पैंट की जेब टटोलता है और बस बिना कुछ कहे आगे बढ़ता है। उधर बिंदिया धीरे धीरे घर का कोना कोना समझने लगी थी। रौनक के कपड़े कब धुलते थे, कब प्रेस होते थे, ये टेंशन भी बिंदिया ने अपने माथे ले ली थी।
माँ, माँ, मेरा पर्स नहीं मिल रहा है।
लीजिए आपका बटुआ।
क्या बटुआ? व्हाट, कितनी गवार हो तुम, बटुआ। <laughs>
बिंदिया रौनक की बात पर हंस देती है।
<laughs> है ना? बचुआ, बटुआ एक जैसा लगता है। लगता है जैसे किसी बच्चे को बेटू करके बुला रहे हो। हाँ? <laughs>
क्या चीज़ हो तुम बिंदिया, तुम्हारा कितना मज़ाक बना लूँ, तुम कभी बुरा ही नहीं मानती हो।
बुरा? बुरा क्यों जी? ये घर तो हमको खाने को रोटी, रहने को छत, पहनने को कपड़े दे रहा है। हाँ कपड़ा तनिक छोटा और कटा फटा है, मगर कम से कम ढका हुआ तो है। पता है बाबू, जब हमारे अमर जी हमको लेने आ जाएँगे ना, तब हम उनको ज़रूर बताएँगे कि हम एक भले परिवार में रुके थे। हमारा बहुत ध्यान रखा गया और आप लोग सच में बहुत अच्छे हैं। बिंदिया इमोशनल होकर रौनक के पाँव छू लेती है।
अरे बस बस, मेरे को इन सबसे फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ बस, अगली बार मेरी सफ़ेद शर्टों को अलग और बाकी रंग के कपड़े अलग रखकर जमाना, चलता हूँ।
रौनक आज पहली बार बिंदिया से मुस्कुराकर बात कर रहा था। वो जाते हुए उसके सर पर हाथ फेरकर हंसता हुआ निकलता है।
बटुआ। <laughs> पागल लड़की, एकदम ही देहातन हो तुम।
बिंदिया आज खुशी से काम कर रही थी। लगा जैसे इस घर में उसे किसी ने इंसान समझा। वो किचन में काम कर रही थी कि तभी उसका गैस सिलेंडर लीक करने लगा और एकदम से पूरे घर में गैस फैल गई। जोरदार बदबू सूंघ कर मोहिनी को पता लग जाता है और वो भड़कती हुई सीढ़ियों से नीचे आने लगती है। अरे ओ सत्यानाशी, घर ही ब्लास्ट कर देगी क्या? अरे खिड़कियाँ खोलो, दरवाजे खोलो, चूल्हा मत जलाना, वरना घर ही फट जाएगा। ए लड़की रुक जा। मोहिनी हड़बड़ाकर उतर ही रही थी कि उसका पाँव स्लिप होता है और वो लुढ़कती हुई सीधे नीचे आ गिरती है। उसके पाँव और कमर में लगती है। मर गई रे। अरे अब शुकनी पाँव की, तू किस लिए आई है यहाँ? अरे चौधरी जी उठाओ तो मुझे, लगता है अंग अंग सब टूट गया है। बिंदिया आवाज़ सुनकर दौड़ी आती है और चौधरी जी भी आते हैं। नौकर मिलकर खिड़की खोलते हैं और चौधराइन को बिस्तर पर लेटाते हैं। माँ जी, ये कैसे? मैं ऐसे चपेड़े लगाऊँगी ना तेरे कि इस बत्तीसी से दोबारा पूछ नहीं पाएगी कि कैसे। ये बता, जब सिलेंडर से गैस निकल रही थी तो तेरे इरादे घर उड़ाने के थे क्या? देख, तेरी गलती की वजह से मेरे साथ क्या हुआ। माँ जी, गैस कौन सी गैस? मुझे ये चीज़ें समझ नहीं आती। हमारे घर में तो माँ मिट्टी के चूल्हे पर सेकती थी या फिर सरकारी बिजली को चोरी करके थोड़ा बहुत हीटर जलाते थे। उसी पर बनाया खाना मुझे नहीं आता सिलेंडर पर काम करना। तो करम जली जब नहीं आता तो इस फूटे मुँह से बोल तो सही। आज अगर मैं समय पर नहीं भागती तो लटके होते मैं और चौधरी तस्वीरों में हार चढ़ाकर। हाय, मर गई रे, बहुत दुख रहा है। कल मैं कैसे जाऊँगी दोस्तों की पार्टी में? ये जो इमेज का कबाड़ा मुँह दिखाई पर तुमने किया है ना, उसे कैसे तो ठीक करूँगी ना। पर ये डायन वो सब भी नहीं करने दे रही। राम जाने कौन सी घड़ी में हमारे पल्ले आकर पड़ी है। देवी, तुम यहाँ से निकल क्यों नहीं जाती? और बिंदिया रोती हुई बाहर आती है। ऋतिक भी पीछे पीछे आता है।
भाभी, रोइए नहीं ना, प्लीज़। माँ की तो आदत हो चुकी है बकवास करने की। आप बात दिल पर मत लो। देखो, मैं बता देता हूँ कि सिलेंडर की गैस कैसे देखते हैं।
देवर जी, मुझे माँ जी का बात का बुरा नहीं लगा। वो बड़ी हैं, वो जो चाहे सब कह सकती हैं। मुझे बुरा लगा, मेरी वजह से उनको चोट आ गई। वो कितना दर्द में होगी, कितना दुख रहा होगा। रात को बेचारी कैसे सोएँगी? कल इतना बड़ा कार्यक्रम है उनका, और वो है कि सब खराब काम मेरी वजह से होता है। <laughs> रात हो जाती है। रौनक भी माँ की चोट से उदास था। बिंदिया भी चटाई पर सोई करवटें बदल रही थी और वो उठती है और उठकर कमरे से बाहर आ जाती है और मोहिनी के कमरे के बाहर खड़ी होकर हाथ जोड़कर रो देती है। माफ कर देना मुझे माँ जी, मुझ जैसे पापी को तो नरक में भी शंभू जगह नहीं देंगे। उधर अमर देर रात को घर लौटता है। उसके हाथ में एक थैली थी जिसमें झिलमिल का तेल, पाउडर, क्रीम, लोशन सब था। झिलमिल करवटें ले रही थी कि तभी अमर उसके पास थैली रख देता है। अरे वाह, तुम तो सचमुच काम के निकले, क्या बात है। वैसे कहीं सस्ता वाला सामान तो नहीं उठा लाए ना? देखो तो पता चले मेरी स्किन के साथ गड़बड़ हो जाए। तुम्हारी बहन ने तो कसर छोड़ी नहीं वैसे भी। पता चले तुम भी मुझसे बदला ले रहे हो कि बहन का बदला जब तक लूंगा नहीं तब तक छोड़ूंगा नहीं। भैयो भैयो नाम है मेरा। <laughs> लंगूर ही हो तुम।
चलो आप हंसी तो सही, कल से आपको दिक्कत नहीं होगी। कुछ और चाहिए तो आप मुझे बताइएगा। बस माँ और बाबा को कुछ मत बोला करिए। जैसे आपके माँ और बाबा सबसे कीमती हैं, मेरे माँ और बाबा भी मुझे बहुत प्यारे हैं। देखिए झिलमिल जी, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, मगर माँ और बाबा की सबसे ज्यादा। शायद आप समझेंगी, आपकी जरूरतें इतनी महंगी नहीं है, इसके लिए माँ और बाबा सुने, और आपकी जरूरतें इतनी सस्ती भी नहीं है कि माँ और बाबा पूरी कर सके। सो जाइए, रात हो गई है।
और अमर सो जाता है। झिलमिल भी अपना बिस्तर लपक कर सामान देख रही थी। क्या सच में ये लंगूर ये सब महंगा महंगा लेकर आया? मगर कैसे? देखूं तो सही। झिलमिल करवट लेती है तो अमर को सोता देखती है। उसके हाथ फर्श पर फैले हुए थे और वो जैसी अमर के हाथ देखती है, झिलमिल की आत्मा हिल जाती है। अमर के हाथों में ढेरों छाले थे, एकदम जख्मी हाथ। तुम्हारे हाथों को, ये तुम्हारे हाथ ऐसे तो नहीं थे?
कहा था ना, आपकी जरूरत इतनी भी महंगी नहीं है कि ज्यादा मजदूरी करने पर भी खरीद ना सको। महंगी जरूरतें नहीं होती मैडम, महंगा परिश्रम होता है। पर जितना महंगा परिश्रम है उतनी सस्ती मजदूरी है। आप फिक्र ना करो, गांव में एक दुकान है जो गरीबों के लिए आश्चर्य का विषय है कि आखिर इतना महंगा सब लगाता कौन है। वहीं से लाए आपके लिए।
झिलमिल अमर के हाथों को अभी भी देख रही थी। उसके हाथ घायल देख झिलमिल सामान की थैली अपनी नजरों से दूर रख देती है। खाना खाया तुमने?
भूख से मीठे पैसे तो बचा लिए, आप मेरी फिक्र मत करो, सो जाओ।
ओ प्लीज, झिलमिल किसी की फिक्र नहीं करती, समझे? वो मुझे भूख लग रही थी तो सोचा कि बस पूछ लूं तुमसे। ऐसा कोई परवाह करने का शौक नहीं है मुझे, वो भी तुम जैसे लड़के की परवाह। <laughs> चलो मैं जा रही हूँ कुछ खाने का देखने। अमर मुस्कुराकर करवट ले लेता है और झिलमिल किचन में जाकर रोटियों पर सब्जी वगैरह रखकर कुछ तो बनाती है। हाँ, इससे शायद उसकी भूख मिटे। वैसे भी कब से उसके पेट की आवाजें शोर मचाकर मुझे तंग कर रही है। एक बार उसका पेट चुप हो जाए तो मैं सोऊं। झिलमिल कमरे में जाती है, तब तक अमर सो चुका था। वो अमर के पास ही खाना रखकर उसके छाले देखती है और अपनी माँ की बात याद करती है।
मॉम कहती थी, हल्दी से बड़ी कोई रेमेडी नहीं, वही लगा देती हूँ। और झिलमिल कटोरी में हल्दी लाकर उसके हाथों पर मल देती है। अमर के चेहरे पर राहत नजर आ रही थी और कटोरी वहीं रखकर चुपचाप आकर सो जाती है। झिलमिल के जाते ही अमर करवट बदलकर खाना और मलहम देखकर मुस्कुराता है और उसके सोने के बाद उठकर झिलमिल का बनाया खाना खाता है।
आज लगा अमीरों के चमकते पत्थर जैसे शरीर में एक छिपा कोमल दिल भी है।
बिंदिया चुपके से मोहिनी के कमरे में जाती है और उसके पांव दबाने लगती है। मोहिनी को हाथ लगने का एहसास होता है तो वो बिंदिया को जोरदार लात मारती है। बिंदिया फिर से लात लपक लेती है और मोहिनी और तेज लात मारती है। ऐसा चार पांच बार होता है। अरे डायन, रात में तो चैन ले लेने दे, क्या गला ही दबाएगी मेरा? सोती हुई को ही निपटाने आई है लगता है। नहीं नहीं माँ जी, बस एक बार मुझे सेवा करने दो। अम्मा बाबूजी कहते थे कि बिंदिया के हाथों में ही जादू है, एक बार दबाने दो बस, देखना कल तक आप ठीक हो जाओगी।
कर लेने दे इसको भी, अब नौकर तो नौकरों वाले काम ही करेगा ना। तुम लो सर्विस, तुमको क्या दिक्कत? ज्यादा दिक्कत हो तो फटकार देना एक जोरदार लात, ऐसी कि कमरे से बाहर आ जाए। आ, अब सो जाओ, मुझे नींद आ रही है।
बिंदिया अब फिर से मोहिनी का पांव थामती है तो मोहिनी पांव नहीं झटकती। अब बिंदिया के चेहरे पर खुशी थी। सेवा सबसे बड़ा परोपकार, आप एकदम ठीक हो जाओगी माँ जी। मोहिनी को नींद आ गई थी। सुबह का समय होता है। रौनक उठकर देखता है तो उसका गंवार रूम पार्टनर कहीं नहीं था और रौनक की आंखें उसे तलाशने लगी। वो बिंदिया को ढूंढता हुआ बाहर आता है और इधर उधर देखता है, तभी ऋतिक भी आ जाता है।
किसे ढूंढे तुम्हारी अखियां? बोलो बोलो। जस्ट शट अप, मैं बस मॉम को ही देख रहा था। <laughs> मेरे साथ आओ।
ऋतिक रौनक को मोहिनी के कमरे के बाहर ले जाता है और देखता है कि मोहिनी तो बड़े आराम से सो रही है और उसके कदमों में पड़ी थी बिंदिया, जो रात में पांव दबाते दबाते मोहिनी के कदमों में ही सो गई थी। अचानक मोहिनी की आंख खुलती है और वो बिंदिया को अपने पांव में पड़ा देखकर चिढ़ जाती है। दूसरी ओर झिलमिल आज अमर से पहले उठ गई थी। उठते ही सबसे पहले वो अमर के पास रखी थाली में झांकती है जो खाली थी। तो लंगूर ने चखा अंगूर। हम्म। आखिर दोनों लड़कियां घर की चुनौतियों में एक कदम आगे रख चुकी थी, मगर मंजिल तक पहुंचने से पहले कैसे इनकी जिंदगी का तूफान इनकी ओर बढ़ रहा है, ये आपको देखने को जल्द मिलेगा केवल लापता दुल्हन में। देखते रहिए love city को, जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें, प्यार दें, लाइक और शेयर करके। Thanks for watching.